यो तो हमारी इस दर्ती पर कई बड़े और विशाल काई जीव मौचूद है जिने हम दूर से भी देख सकते हैं लेकिन दर्ती पर कुछ ऐसे भी जीव मौचूद है जो पास होकर भी हमारे आँखों से नहीं दिख सकते जिनें कुद्रत ने एक अलगी तागत दी हुई होती ह आज आपको दुनिया बरके ऐसे ही पांच इन्विजिबल एनिमल्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में आज से पहले आपने कपी नहीं सुना होगा और इन्हीं लिस में से एक ऐसी भी तितली मौजूद है जो हूब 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 पेर के सुके हुए पत्ते जै जिसे दून पाना बहुत ही मुश्किल होता है अगर आप इसे दुन्या का बहतरीन छिपने वाला जीव कहे तो कुछ गलत नहीं और इतना ही नहीं यह को एन्वारमेंट के हिसाब से अपने कलर्स को बदल लेती है गीकों की इस एबिलिटी के चलते अपना शिकार भी वह आ मचली होती है जिसकी वाज़स से यह अपने आपको मिट्टी में इस तरीके से छीपा लेती है कि उसे देख पाना इंपॉसिबल हो जाता है फ्लाउंदर अपने आपको जमिन के रंग की हिसाब से धांच लेती है जिससे वह हुब बहु जमिन के अंदर गुल जाती है ताकि कोई बारा सिकारी उसे डूड़ने सके लेप्तोसेफेलस समुद्र का एक ऐसा जीव है जो खुद को जीवाने में माहिर है यह जीव आगे से बिलकुल ही मसली की तरह दिखता है लेकिन यह कोई मसली नहीं है जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि जब मसली अंदे डिरती है तो कुछ ही बच्ची जिन्दा वसपाते है क्योंकि पैंदा होते ही यह दूसरे समुद्री जीव का सिकार बन जाते हैं लेकिन जब लेप्तोसेफेलस अंदों से बाहर आते है तो उनकी बॉड़ी पहले से ही त्रांस्पेरेंट होती है जो कि इन्हें बाकी जीव से बचाने में मदद करती है और तीन महीनों के बफ तीफ मौथ यह क्रियेचर दुन्या का सबसे इन्वीजिबल क्रियेचर है जिसे पहली बार देखने पर कोई भी तोखा खा जाए बफ तीफ मौथ एक कटी हुई लगड़ी की तरह दिखता है जो बहुत ही रियर है यह शादी के मौसम में पेर के अंदर ही रहता है और पहले कभी नहीं देखा होगा अगर आप इसे पहली बार देखोगे तो यह आपको पेर का सुखा हुआ पत्ता ही लगेगा यह तितली बहुत ही रियर होती है क्योंकि इसे जंगल में धून पाना बहुत ही मुश्किल बारा काम है लेकिन बाहर से दिखने वाली यह तितली अंदर से बहुत ही खुबसूरत होती है